हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। आज बात करेंगे जब आप पूजा करना शुरू करते हैं या मंत्र जाप करना शुरू करते हैं, साधना करना शुरू करते हैं तो आपके शरीर में दर्द होना क्यों शुरू हो जाते हैं? क्यों आपको सर में दर्द होना शुरू हो जाता है, पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है, घुटनों में दर्द रहने लगता है, पैरों में दर्द रहने लगता है या फिर गर्दन में दर्द रहने लगता है? तो आपको ये दर्द क्यों रहने लगता है, आज बात करेंगे वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर। पूरा सुनना वीडियो को ताकि सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आए। देखिए, जब आप पूजा करना शुरू कर देते हैं और आपको बॉडी में दर्द रहने शुरू हो जाते हैं तो ये दो कारण आपके हो सकते हैं। पहला कारण नेगेटिव ऊर्जा के कारण भी आपके शरीर में दर्द हो सकता है। दूसरा, अगर आप बहुत सालों से पूजा पाठ करते चले आ रहे हैं तो कोई सकारात्मक शक्ति भी आपके शरीर में स्थान बनाना शुरू जब करती है तो भी आपको दर्द होना शुरू हो जाता है। कहीं पर भी दर्द रह सकता है, सर में दर्द रह सकता है, कंधों पे दर्द रह सकता है, कहीं पर भी दर्द होना शुरू हो जाता है, क्योंकि पॉजिटिव एनर्जी भी जब शरीर के अंदर प्रवेश करती है तो कहीं ना कहीं वो स्थान अवश्य रूप से ढूंढती है। तो आज हम बात करेंगे दोनों ही विषय में कि आपको पूजा करते दर्द क्यों हो रहा है और क्यों नहीं। बात कर लेते हैं उन लोगों के विषय में जिन्होंने अभी-अभी पूजा करना शुरू किया है। एक महीना, दो महीना, एक साल से, छः महीने से जो लोग पूजा कर रहे हैं तो उनके शरीर से नकारात्मक शक्ति निकलना शुरू जब हो जाएगी तो आपको वो दर्द देना शुरू कर देगी। आपको कहीं पर भी दर्द फील हो सकता है अपनी बॉडी में, या आपका मन नहीं लगेगा, या फिर आप ऐसा सोचोगे कि आपको पूजा नहीं करनी चाहिए, छोड़ देनी चाहिए, और नकारात्मक विचार आपके मन में आना शुरू हो जाएंगे, गलत सपने आपको आना शुरू हो जाएंगे, लड़ाइयाँ थोड़ी बहुत आपके घर में रहने लग जाएंगी, क्योंकि वो जो आपके घर में, आपके शरीर में नेगेटिव ऊर्जा जो है वो नहीं चाहती है कि वो आपके घर से, आपके शरीर से निकले। वो ये चाहती है कि वो हमेशा आपके पास रहे, आपके शरीर में रहे और आपको दुख ऐसे ही वो देती रहे। तो अगर आपको छः महीने, एक साल, दो साल, बहुत लोगों को तो बारह-बारह साल तक भी हो जाते हैं कि उनके शरीर से जो प्रेत रोग समस्या है वो निकलना शुरू होती है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कुछ ही समय में जब वो पूजा करना शुरू करते हैं, कुछ ही समय में उनको अच्छे-अच्छे अनुभव होने लगते हैं और सकारात्मक शक्ति उनसे अट्रैक्ट होकर उनके शरीर में, उनके घर में आना शुरू हो जाती है। तो ये कारण है उन लोगों का जिन लोगों के ऊपर कभी किसी ने कोई तंत्र क्रिया नहीं कराई हो, या फिर उनकी पिछले जन्म से कोई सिद्धि उनके साथ चली आ रही हो, या फिर उनके घर में किसी ने गद्दी लगाई हो, किसी को शक्ति आती हो, माता काली की, भैरव बाबा की, हनुमान जी महाराज की या फिर गोरखनाथ बाबा की या फिर अपने देवता पितरों की अगर किसी के पास शक्ति आती है तो वो आपके अंदर भी ऑटोमेटिकली आ सकती है। तो ये कारण भी आपके साथ देखने को मिल सकता है। लेकिन जिन लोगों के ऊपर तंत्र क्रिया कराई हुई होती है, अगर आप किसी भगत से, किसी चौकी से आप जुड़ेंगे तो वो आपको सारी चीज़ें आपको बताएँगे और जैसे जैसे वो आपको सारी चीज़ें बताएँगे तो ऐसे ऐसे आप अपना इलाज उनसे करवाना, तो कुछ दिनों में आपको अपने शरीर में आराम देखने को मिलेगा। और हो सके तो आप अपनी पूजा करना कभी ना छोड़ें और जितना भी हो सके आपको भगवान में समर्पित रहना है, अपने इष्ट देव में आपको समर्पित रहना है। पूजा करते रहें, साधनाएं करते रहें ताकि आपके घर पर कभी भी कोई तंत्र क्रिया ना करा सके, आपके शरीर का कभी भी कोई बंधन ना कर सके, आपको कभी भी कोई नेगेटिव शक्ति टच ना कर पाए। तो हमेशा आप अपने इष्ट देव की शरण में रहें, पॉजिटिव एनर्जी ऑटोमेटिकली आपके पास आती रहेगी। तो मैंने आपको दोनों कारण ही अच्छे से समझा दिए हैं और जिन लोगों को भी ऐसी परेशानी हो रही है, दिक्कत में है वो, तो वो समझ जाएं। लेकिन जो लोग अभी-अभी पूजा पाठ करना शुरू हुए हैं तो उनके शरीर से अवश्य रूप से ही नेगेटिव ऊर्जा जब निकलेगी तो वो आपके शरीर को कष्ट अवश्य रूप से देगी, क्योंकि उसको आपके शरीर पर अधिकार उसने जमा लिया है, क्योंकि उसने आपके शरीर पर अधिकार जमा लिया है और वो आपके शरीर को नहीं छोड़ सकती, तो वो आपको ज़रूर कष्ट कहीं ना कहीं देगी। आप अपनी पूजा करते रहें कंटिन्यू और पूजा आप बिल्कुल भी ना छोड़ें। संकल्प लेकर के आप अपनी मंत्र जाप, पूजा, आरती, आराधना जो भी करते हैं, दीपक लगाते हैं, संकल्प लेकर के लगाते रहें। आपके घर से, आपके शरीर से नकारात्मक शक्ति हट जाएगी, पॉजिटिव एनर्जी आपके घर पर आना शुरू हो जाएगी। मुझे आशा है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबाया करें दोस्तों, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आप वीडियो का लाभ उठा पाएँ। वीडियो को अपने दोस्तों, मित्रों, भाई बहनों, माता पिता के साथ अवश्य शेयर करें ताकि वे भी वीडियो का लाभ उठा पाएँ और आध्यात्म से जुड़ पाएँ। कल फिर मिलती हूँ आपको एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी अपने घरों में स्वस्थ रहें, खुश रहें, अच्छे से रहें। आप सभी को जय माता दी, जय माता दी, हर हर महादेव।